बिग बॉस पंद्रा के मेकर शो को इंट्रेस्टिंग बनाए रखने और ओडियंस को खुछ से बांदे रखने के लिए जीत तोड़ कोशिश कर रहे हैं घर में अभी तक कई वाइल कार एंट्रीज भी हो चुकी हैं जो सोशल मीडिया पर शो के लिए बस क्रियेट करने में कुछ हद तक काम्याब भी रहा है रश्मी, देवलीना, राखी, रितेश और अभीजीत के घर में आने के बाद से माहौल भी कुछ चेंज हुआ है पहले जहां सभी सदस्य कोने में बैट कर बस बाते करते दिखाई देते थे, वो अब लड़ते जगरते और एक दूसरे पर चिलाते रहते हैं इसका असर उनके इस हफते की रांकिंग्स फर भी पड़ा है तब ही टॉप वाइव में एक भी वियाईपी अपनी चगा नहीं बना पाया यहां तक कि रितेश को तो नंबर बारा पर रखा है वहीं उनकी बीवी और एंटर्टेन्मेंट कुईन राखी से भी शायद ओडियंस बोर हो गई है क्योंकि तीनों सीजन में वो सेम ही लगी है इसलिए उन्हें मिली है 11th position नंबर पांच पर हमारी शमिता शैटी है जो पिछले हफते 7th position पर थी लेकिन देवुलीना से हुई उनकी लड़ाई लगता है काम आ गई और ओडियंस ने उन्हें सीधे टॉप 5 में जगा दे दी 3rd और 4th position पर है हमारे लवबर्ट करन कुंद्रा और तेजिस्ती प्रकाश हमेशा टॉप 2 में रहे तेजारण के फैंस के लिए ये थोड़ा डिसपोइंटिंग हो सकता है क्योंकि घर में सबसे ज्यादा पॉपिलर सिलेब्रिटीज करन्टली वो ही हैं पर लगता है गेम के मामले में कुछ ठीले पड़ गए हैं वेल हमारे टॉप 2 हैं वेरी वेल डिजरविंग उमर रियाज और प्रतीक सहचपाल जिनने ओडियंस का भर पूर प्यार मिल रहा है प्रतीक जो पहले बिग बॉस OTT में भी कंटेस्टन रह चुके हैं क्लिरली सबके फेवरिट है उनकी अग्रेशन गेम को लेकर उनका डेडिकेशन साफ नजर आता है कहां पहले करन कुंद्रा को ट्रोफी का दावेदार माना जा रहा था लेकिन अब लगता है कि प्रतीक बाजी पलट देंगे तो क्या आप भी सहमत हैं इस कंटेस्टन रेटिंग चार्ट से बताए हमें कॉमें सेक्शन में बिग बॉस से जुड़ी बाकी खबरों के लिए बने रहे एबी पी न्यूस पर